मधुबनी जिले के जंजारपूर में मध्य निशेद विभाग की पटना की टीम ने गुप्त सूचना के आधार पर शराब की एक बड़ी खेप जब्त की है अरुनाचल प्रदेश से चले इस ट्रक को जंजारपूर धाना छेत्र के एनेश 57 पर रंजीत पेट्रोल पंप के समीप पकड़ा गया उस वक्त ट्रक में मात्र उसका चालग था DSP आशीश आनन ने बताया कि ट्रक चालक समस्तिपूर जिला के कल्यानपूर गाव का रहने वाला है जिसकी उम्र 32 वर्ष है उपलप्त कागस के अनुसार ट्रक अरुनाचल प्रदेश के बंदर सेवा से चल कर उत्तर प्रदेश के इतावस रहर में जा रहा था ट्रक पर दवाई की रद्धी काटून रखी हुई थी रद्धी काटून ले जाने का ही कागजात उसके पास उपलप था जबकि काटून के नीचे भारी मात्रा में शराब रखी हुई थी ट्रक को शनिवार की शाम जंजार पूर्थाना लाया गया देर रात तक खाली कराया गया रविवार की दोपहर तक इसकी गिंती हुई उस वक्त पटना के अधिकारी भी वहाँ पहुँचे थे शराब में बॉटल की संख्या लगभग 17,314 थी जो की लीटर में 5,295 लीटर हुई शराब की कीमत पिहार के ब्लैक माकेट में लगभग 65,000 रुपे से उपर की बताई जारी है जबकि ट्रक भी जब्त हुई है इस अभियान में पुलिस ने लगभग 1 करोड की संपत्ती जब्त की है DSP-86 आनन ने बताया कि अन गहन पर भी पूचताच की जारी है ट्रक मालिक मध्य प्रदेश के राइपूर के संसार चंद्र रिहार बताय जारे है उनसे भी फिलहाल पूचताच जारी है साथ ही शराब के अवेद कनेक्शन के तह तक जाने का भी प्रयास किया जा रहा है इस पर यह सच है वह हम लोग आसाम मेले आए लेकिन वह अनुचल पर देश साइड में काम करता था वहीं से वह चालक लाया था जिस अरुचल पर देश से कही तरह का बांट है इसमें इंपेरियल ब्रू है और जो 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 स्राइब पर ल्टी है वह कई सारे में देवल होगा रसम है मात्रा लगवग बावन सु पंचानवे लीटर बोतल तोटल हो गया सत्रह हजार तिन्सव चोदा पीस चोदा पांसर पंचानवे काटू ने काफी बड़ी मात्रा है और इसलिए हम लोग इसके अग्रतर अनुसंधान में भी लगे झाल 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 झाल